हेलो स्टुडेंट्स, आज हम लोग किटोन्स यूनिट के लक्षर नमबर थ्री में हैं और यहां किटोन्स के निर्माळ की सामाने विधियों को पढ़ेंगे, यानि जनरल मेथड्स अफ प्रिपरेशन आफ किटोन्स के केमिकल रियक्शन्स को पढ़ेंगे और साथ ही साथ एरोमेटिक किटोन्स के नॉमिनेशन फॉर्मेशन रियक्शन्स को भी स्टड़ी करेंगे पार्ट टू क्लास में हम लोगों ने प्रिपरेशन मेथड्स के टू रियक्शन्स कम्प्लीट किये थे जिन में से पहला था बाई एलकोहालिक आक्सीडेशन एलकोहालों के आक्सीडेशन द्वारा किटोन्स का फॉर्मेशन अऑज हम लोग थर्ड नमबर मेथड से आगे की रियक्शन्स को स्टार्ट करेंगे कि नो मैथरड इस फ्रॉम कार्बॉक्सलिक एसिड कार्बॉक्सलिक अमलों द्वारा कि टोन्स का निर्म है तो कार्बॉक्सलिक एसिड का आइडेंटिफिकेशन है जिन ऑर्गेनिक कंपाउंट्स में sociedade के लिए थी इस सिए की की उपस्तती हो वे कार्बॉक्सलिक एसिड क कहला तो यहां सा मने कार्बॉक्सलिक एसिड का रीच्ट्स के का रेक्ष्ट और यहां पर आर लिया है एल्टि ग्रुप और यहाँ और यहां आडेस लिया है के लिए और यह रियक्शन मेगनस ऑक्साइट की उपस्तती में नियर अबाउट 573 कल्विन टंप्रेचर पर पूर्ण होती हैं जिसके फल्स रूप किटोंस में प्रॉडक्ट के रूप में प्राप्थ होते हैं तो रियक्शन का कांसेट समझते हैं और एक्जामपल देखते ह हैं जब टोईस मॉलिक्यूल आफ कार्बोक्सिलिक एसिट के स्टीम को यानि वेपराइजेशन प्रॉसेस से इनके स्टीम बनाते हैं और एमेनो मेगनस ऑक्साइट की प्जेंस में नेर बाउट 573 कल्विन टंप्रेचर पर हीट करते हैं देन कीटोंस प्राप्त होते हैं औ यानि उच्छ आणो भारवाली की टोंस हैं पॉर एक्जाम्पल है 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 सी एच त्री है सी ओ ओ एच यह यह आपका एस्टिक एसिड हुए जो की कार्बोक्सिलिक अमलों का सज़स्य है प्लेस है दूसरे कार्बोक्सिलिक एसिड मॉलिक्यूल में हम देफरेंट एलकिल ग तो यह हो गया आपका एतेलोई के सिड क्योंकि यहां दो कार्बन की उपस्तती है और यह हो गया प्रोपेनोई के सिड यहां थ्री कार्बन की पजेंस है वो था रियक्ट्री इतनी हो जाएगी और यहां से के वाटर मॉलिक्यूल का सबस्ट्रेक्शन होगा एच्टू ओका तो सबसे पहले हम सबस्ट्रेक्शन दिखाते हैं एच्टू ओका और प्लेस यहां से इतना पार्ट रिमूबल होगा कार्बन डाई ऑक्साइड बनकर के सियो टू देन सियो टू को रिमूव करा दे और सी डबल बॉन पो एच्टू अब यहां कार्बन की प्रजेंस फोर है टू त्री एन फोर तो यह आपका जो कंपाउंड बना यह होगा ब्यूटे नोर तो इस प्रकार से कार्बॉक्सिलिक अमनों के द्वारा केटोंस का फॉर्मेशन किया गया था नाओ नेक्स्ट मैथड फैटी एसिड्स के कैल्सियम साल्ट के ड्राइड डिस्टिलेशन द्वारा अर्था वसी अम्लों के कैल्सियम लवणों के सुस्क आश्वन द्वारा की टोंस का निर्माई तो एक्जाम्पल लेंगे कैल्सियम एसीटेट का फॉर्मूला होगा CH3 COO का होल टेकन टू एड़ इसे हम ओपन स्टक्चर फॉर्म में रिपेजन करा दें तो सीए एक और इसका डिस्टिलेशन और था आस्वन करा दें तो आस्वन कराने से यहां से कैल्सियम कार्बोनेट ऐसे सबस्ट्रेक्ट्री प्रोड़क्ट आउट हो जाएगा तो सी ओ ओ और यहां कीटोन ग्रूप की प्रिजेंस हो गई और सीओ की उपस्तिती के कारण आपका जो में प्रोड़क्ट है वो कीटोन में के कन्वर्ट होगा सी एच्ट्री सी डबूल पॉइंट और एंड सी इस तरह से यहां एसी टोन कि में कंपाउंट के रूप में उत्वात के रूप में प्राप्त होगा इसी मेथट का सेकेंड डियेक्शन लेंगे जो की एरोमेंटिक की टोन्स के फॉर्मेशन को प्रूफ करता है फैटी एसिट्स का साल्ट लेंगे कैल्सियम बेंजोएट फार्मुला होगा सी ए एंड टू बेलेंसीस पर सी सिक्स एच पाइब सी ओ ओ और इसका डिस्टिलेशन कराएंगे आस्वन कराएंगे तो आस्वन द्वारा कैल्सियम कार्बोनेट यहां भी सब इस्टेक्ट होगा और सी ए सी ओ त्री का प्थक करन होगा जिसके फल सुरू अरोमेटिक की टोन स्क्राप्त होगा सी सिक्स एच फाइब सी डबल बॉर्ड ओ और सी सिक्स एच पाइब यह उच्छ आणभार वाला की टोन मेंगे इसे बेंजो फिनोन नॉमिनेट करेंगे और नेक्स मेथड बाय और्गेनो कैड्मियम कंपाउंड्स कार्बो कैड्मियम योगिकों के द्वारा की टोन्स का निर्माण नौरेक्षन असे टिल क्लोराइट के ट्वाइस मॉलेक्यूल लेते हैं चीच्छ त्री सी ओसील एस्टिल क्लोराइट का फार्मूला होगा और इसका रियक्ट कराते हैं ड्राइएथर की पजेंस में यह सुस्क एथरों की उपस्तिती में डाइमेथल कैड्मियम द्वारा प्राप्त होते हैं और इस रियक्षन के द्वारा एसी टोन का फार्मिशन किया जाए नौ नेक्स मेथड फ्रॉंग ग्रेगनार्ड रियेजेंट ग्रेगनार्ड अभी कर्मकों द्वारा की टोन्स का निर्मार्ड मोस्ट इम्कॉर्टिन नॉमिनल रियेक्षन होगी और हम लोग इस रियेजेंट के बारे में पढ़ चुके हैं कॉमन फार्मूला लिखते हैं आर एमजी एंड एक्स और इसके एकॉर्डिंग हम यहां ऐसे रियेक्टिंट इसका यूज करेंगे आर फॉर मैथिल एंड एक्स फॉर हैलोजन तो हैलोजनों में क्लोरीन ब्रोमीन आयो मस्ते हैं अर्येक्टिंट एसिटो नाइटिल सी एस्ट्री सी ट्रुपल बॉंड एन प्लेस रियेक्ट करातें ग्रिगनार डीजेंस है और एमजी एक्स और सी एच्ट्री एमजी आई नेम होगा मेथिल मैगनीश्यम आयोडाइड दोनों रियेक्ट करते हैं और सेमेट्रि जो आफ्टर रियेक्शन हाइडोनियम आयन की प्रिजेंस में अमोनिया को रिड्यूस करता है यानि एनेस्ट्री को सबस्टेक करता है और मैगनीश्यम हाइड्रॉक्सी आयोडाइड का प्रथक करन करता है और जिसके फलसुरूट यहां मुख्य उत्पात के रूप में एस इसी प्रकार एरोमेटिक की टोन्स के फॉर्मेशन के लिए भी ग्रिगनार्ड रियेजेंस के द्वारा इस रियक्शन को समझते हैं विन बेंजोनाइटर सी सिक्स एच फाइप सी ट्रिपल गॉंड एंड यहां इस्प्रेक्शनल फार्मूले में है यह मैथल मैगनीशन ब्रोमाइट से रियक्ट कराते हैं इन्द पॉजिंस आफ डाइट इट मेक्स मिट कंपोनेंट्स मध्यावय योगिक का निर्मान करता है जो हाइडोनियम आय ऐड़ाक्सी ब्रोमाइड प्रथक होता है जिसके फल्सुरू यहां पर आपका आरोमेटिक की टोण सथी एस्प्रेटॉमाइट होता है और इस आरोमेटिक कीटोण कोशिए जसे से हम aromatic ketones compound कहते हैं और इसे nominate करते हैं मुस्री बेंजो फिनोन में तो यह है एक प्रकार का उच्छ अणुभार बाला ketones का सद्दस्रीत तो इस प्रकार इस अविक्रिया से प्राप्त एसिटो फिनोन का उप्योग मुख्यरूप से इसे रियेजेंट करते हैं और बेंजो फिनोन के प्रोडक्शन के लिए भी इस compound का मुख्यरूप से उप्योग किया जाए नेक्स्ट मेथड फ्रॉम जैम डाइहलाइड जैम डाइहलाइडों दवारा ketones का निर्मार इन रियेक्शन 2,2 डाइक्लोरोप्रोपेन अर्थात दो परमाड़ों वाले हैलोजन परमाड़ों वाले जैम डाइहलाइड को ऐस ए रियेक्टेंट यूज करते हैं और सब्सक्राइब करता है और यहां से ह्टू ओ का रिप्लेस्मेंट करता है देन इसके बाद C और O सेमेट्रिकल हो जाते हैं की टोन में कन्वर्ट हो जाते हैं और मुख्य उत्पाथ की रूप में AC टोन प्राप्ट होता है CH3CO CS3 नेक्स्ट मेथड फ्रॉम एलकाइन्स एलकाइनों दोरा कीटोन्स का निर्माड जैसा की नाम है इसका एलकाइन अर्थार कार्वन और कार्वन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड की पुझेंस होगी तब यहाँ कंपाउंड को हम एलकाइन नॉमिनेट करेंगे यहाँ 3 कार्वन का सदस्ट से है जिसको रियक्शन में हमने लिया है और नेम लेंगे प्रोपाइन तो मेन रियक्टेंट के रूप में प्रोपाइन है फार्मूला होगा CH3C triple bond CH रियक्ट कराएंगे इसका वाटर से इंदपजेंस हाफ H2SO4 एंड है एच जी एसोफोर मर्क्यूरिक सल्फीर तो पहले यह रियक्ट करके आस्थाय योगिक का फॉर्मेशन करते हैं और यहां से यह सिमेट्रिकल हो जाता है OH का हाइडोजन इस कारवन की सिमेट्री पर एंड होता है तो यहां बॉर्ण ब्रेक होगा और CH2 CH3 में कनवर्ट होगा देन कीटोन समूं की उपस्तिती से acetone as a main product प्राप्त होगा और इस प्रकार एलकाइनों से कीटोन का फॉर्मेशन होगा और नेक्स मेथड बाइ रिडेक्टिव ओजनोलिसिस आफ एलकीन्स अर्थात एलकीनों के अपचेत ओजोनी करन द्वारा तो यहां एलकीन में रियक्टेंट होगा अर्थात डबल वर्ण वाला और्गनिक कंपाउंड एज रियक्टेंट यूज किया जाएगा तो आएए इसे रियक्टेंट के मातिन से समझते हैं यहां ओजोनोलिसिस कराने की क्रिया में आइडेंटिफिकेशन है कि जब भी हम ओजोन से रियक्ट कराते हैं दिन ओजोनाइट कंपाउंड प्राप्त होते हैं उस सेक्षन को ही ओजोनोलिसिस रियक्टेंट के ओजोन द्वारा इन पुजेंस आफ कार्बन टेट्राक्लुराइट और यह रियक्ट करके ओजोनाइट प्रोडेक्ट का फॉर्मेशन करता है देल इन पुजेंस आफ जडेंट के टेलिस्ट एन्ड दे सेंस आफ एकोसलेशन एच्टू ओ यहां से जडेंट किसी भी एक सिमेट्री के ओजीजन को जडेंट ओ के रूप में आउट करता है इस ओजीजन को सबिस्टेक्ट करा दें जडेंटो के फॉर्म में बचा क्या चाहिए इस ओजीजन के साथ ले रहे हैं इसको CH3, COCS3 दें इतना पार्ट एक सेक्शन कम्प्लीट हुआ की टोन का और यहां भी CH3, COCS3 तो दूसरा पार्ट यहां से कम्प्लीट हुआ आपका इस सिमेट्री का तो दो अड़ू AC टोन के प्राप्त होते हैं जो कि हमने यहां रिप्रेजन किये हैं इस प्रकार से एलकीन्स द्वारा की टोन का फॉर्मेशन होता है कि नाव लास्ट मैथेड़ इस कि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है मोस्ट इंपॉर्डेन रिएक्शन फॉर्ड फॉर्मिशन आफ एरोमेटिक की टोन्स यह विदी एरोमेटिक की टोन्स के निर्माण के लिए सरवाधिक उप्योग में लाई जाती है महत्तुकॉण पेपर के लिए भी मोस्ट इंपॉर्डेन रिएक्शन है जो कि नॉमिनल रिएक्शन के रूप में कुछ ही आती है जैसा हम लोग पिछले और्गेनिक कंपाउंड्स के चैप्टर में फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन को पढ़ चुके हैं तो एक कॉमन रिएक्शन का कि वेरस आनिक अभिक्रिया है जो अन्हाइड्रेस अल्सील 3 अर्थाक निर्जल अल्यूमिनियम क्लोराइड की प्रजेंस में होती हैं वे फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कहलाती है अब यहां हम लोग क्यूतों के सेंस में स्टड़ी करेंगे तो कॉमन देन रूत रिएक्शन के तो फानिक रिएड का यहीं तो कि प्रैक्शन इंड बिएंग्ड मिर्ट रिएक्शन और मुए हेग्शन काम तो न्यूक्त शंतौर क्लेज्ड ऑ्त अर्थां श्राइड न्ह्ट निर्जल आं। इट लिएक्शन कर फटा सब्सक्थतियर नीजल क् क्लोराइट की उपस्तिती में किसी एसिड क्लोराइट से कराते हैं तो मुख्य उत्पात की रूप में एरोमेटिक की टोन प्राप को देंग नौ रियक्शन समझते इसका अरोमेटिक हाइडोकारवन बेंजीन यहां बेंजीन की नौर्मल पोजिशन का हाइडोजन एच एसिड क्लोराइड के C-L को सबस्टेक करता है एक C-L के रूप में देन बचा क्या R-C-O तो यह सिमेटिकल हो जाता है इसकी नौर्मल पोजिशन पर जिससे एरोमेटिक की टोन प्राप्त होते हैं पर एक्सम्ब बेंजीन C6 H6 रिएक्ट विद अस्टिल चल्च नौरीड C-H3 C-O-C-L इन पर ज़न सब अन इडरीस अल-C-L यह हैडोजन यहां से XCL को सब्डिस्टेक करेगा और इसके बाद compound आपका किटोन के रूप में प्राप्थ होगा C double bond O and CH3 जिसे nominate करेंगे acetophenone तो इस तरह से benzene से acetophenone का formation होगा अगर हम aromatic acid chloride से react करें तो aromatic ketones का सदस से होगा उच्छ स्रणी का reaction देखते है suppose that benzene का react कराया aromatic acid chloride से AR, C double bond O and CL in the presence of anhydrous ALCL nirgin aluminium chloride तो यहां सेम सब इस्ट्रक्शन होगा hydrogen द्वारा इस chlorine को substrat किया जाएगा HCL के form में then आपका aromatic ketone प्राप्थ होगा higher molecular weight का C double bond O and AR example लेते हैं इसका lateral position में ले लेते हैं या इसी स्थिति में इसे दिखाते हैं बेंजीन नार्मल कोजिशन का हाइडोजन और AR में फेनिल गो रिंग ही दिखा दे अरोमेटिक रिंग और इससे एडिट होगा C double bond O and single bond CL in the same presence of unhydrous AlCl HCl का सब्स्टेट्ट्रें होगा यहाँ से हाँ तो हाइडोजन CL को सब्स्टेट करेगा HCl form में then बोथ रिंग का एडिशन होगा इस कार्बन सिमिक्त्री से तो इसे हम लेटरल पोजिशन में दिखा दें और इस प्रोडेक्ट को एड़ करेंगे C double bond O and other ring भी इसी से एड़ हो जाएगे तो इस तरह से ये compound ketone का सदस्य है उच्छाण भारवाला जिसे बेंजो फिनोन नॉमिनेट करेंगे तो स्टुडेंट्स यहां से हम लोगोंने ketones के कि एरोमेटिक और एलिफेटिक दोनों ही सरदस्यों के निर्मान की विदियों को कम्प्लीट किया है रिएक्शन कम्प्लीट किये हैं और यह सभी रिएक्शन मोस्ट इंप्रडेंट है जो वाट एपन में में भी पुछे आते हैं और फॉर्मेशन रिएक्शन के रूप में तो पुछे जाते हैं तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इंटरस्टिंग वेपर कीटोंस के प्रॉपर्टीज की तरफ होंगे और इनके फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज का स्टड़ी